How to upload TikTok video in 2020। आज के वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाई करना है वही आपको बताऊंगा। ये वीडियो स्पेशली फॉर मैं बिगिनर्स लोगों के लिए कवर कर रहा हूँ, बिकॉज जो बिगिनर्स हैं उन्हें यहाँ पे एक छोटा सा प्रॉब्लम हो सकता है जब भी उन्हें वो टिकटॉक पे वीडियो अपलोड करना हो तो उन्हें शायद नहीं पता होता है कि किस तरीके से इस पे वीडियो को अपलोड करना है। वेल जो मेथड है एकदम ईजीएस्ट है और आप इजीली यहाँ पे टिकटॉक की वीडियो को अपलोड कर सकते हैं, कोई भी ज़्यादा हार्ड टास्क नहीं है। तो यहाँ पे आपको टिकटॉक की वीडियो अपलोड करने के लिए आपको डाउन साइड में प्लस का एक आइकन दिखेगा, उस आइकन पे आपको डायरेक्टली क्लिक करना है। तो पहले आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि कितने सेकंड का वीडियो आप यहाँ पे रिकॉर्ड करना चाहते हैं। मिनिमम आप यहाँ पे 15 सेकंड और मैक्स टू मैक्स आप यहाँ पे एक मिनट तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद आपको अगर आप अपने वीडियो को एक अच्छा खासा इफेक्ट देना चाहते हैं तो आपको ये भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इफ़ेक्ट सेट करने के बाद उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पे रिकॉर्ड बटन पे सेट करना है और अपना जो वीडियो का रिकॉर्डिंग है वो आपको यहाँ पे स्टार्ट कर देना है। टॉप साइड में टाइमर पे स्टार्ट हो चुका है, वो टाइमर के ख़त्म होने से पहले आपका वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड कंप्लीट हो जाना चाहिए। दैट्स इट. तो फाइनली यहाँ पे वीडियो रेडी हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे इस रिकॉर्डेड वीडियो को अगर आप और भी अच्छा इफेक्ट देना चाहते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल आप इसको स्लो मोशन का इफेक्ट देना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके लिए आपको डाउन साइड में इफेक्ट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डाउन साइड में एक टाइम का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक स्लो मोशन का ऑप्शन मिल जाएगा, यू कैन सी दैट. इस स्लो मोशन वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रेड लाइन दिख जाएगा। अब यहाँ पे आप जितने वीडियो के पार्ट को स्लो मोशन इफेक्ट देना चाहते हैं उतना पार्ट आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आपका स्लो मोशन का जो वीडियो है वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद डायरेक्टली आपको सेव पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्लो मोशन इफेक्ट क्रिएट हो जाए। उसके बाद सब आपको हो गया तो आपको डायरेक्टली नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और अभी आपको यहाँ पे वीडियो के बारे में अगर कुछ डिस्क्राइब करना है कि आपने किस टॉपिक के ऊपर वीडियो को कवर किया है तो वो आप डिस्क्राइब कर सकते हैं। और इसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसके बाद इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है। फर्स्ट नंबर पे मिलता है प्राइवेट। अगर आप इसको प्राइवेट मोड पे सेट कर देंगे तो इस वीडियो को आपके अलावा और कोई भी देख नहीं पाएगा। अगर आप इसको फ्रेंड ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे तो इस वीडियो को आपके फ्रेंड के अलावा और कोई नहीं देख पाएगा। और अगर आप इसको पब्लिक मोड पे सेट करेंगे तो इसको पूरे टिकटॉक पे कोई भी देख पाएगा। उसके बाद पोस्ट पे क्लिक करना है। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वीडियो जो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। You can see that. उसके बाद आप चाहते हो और भी प्लेटफॉर्म पे इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं।
That's it. तो चेकआउट करने के लिए आपको यहाँ पे अपने प्रोफाइल सेक्शन में जाना है और यहाँ पे आपको आपका वीडियो अवेलेबल मिल जाएगा। बट मेक श्योर कि आप अपना वीडियो अपने टिकटॉक अकाउंट पे मत देखिएगा, इससे आपका अकाउंट टेम्परेरी बेसिस के लिए ब्लॉक्ड भी हो सकता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो बस इसी तरीके से आपको टिकटॉक पे वीडियो को अपलोड करना है 2020 में। I hope you like it. Thanks for watching.